क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, मेरा कहना एक है कि क्या कह रही हैं ये भी इनको सोच नहीं है। एक महिला बहुत बड़ी ताकत होती है उस महिला में। बचपन से जो इस समाज में, इस समुदाय में जो बच्चियों को संस्कार दिए जाते हैं मदरसों में, वो संस्कार उनके मस्तिष्क में इस तरीके से भर दिए जाते हैं कि तुम पर्दा करो, ये होगा वो होगा, जो उनके मस्तिष्क में भर दिया जाता है, बच्चियाँ वही कहती हैं। मुझे तो शर्म आ रही थी, एक जरा सी बच्ची बेचारी, वो ये नहीं जानती कि अच्छा क्या है, बुरा क्या है, पाप क्या है, पुण्य क्या है, क्या है चीज़ें, और वो बच्ची को हिजाब के बारे में एक तोते की तरह पढ़ा दिया और वो बच्ची हिजाब के बारे में बोल रही है। हिजाब एक चीज़ बता दीजिए, जब पर्दा नहीं कोई खुदा से, तो इन बंदों से पर्दा करना क्या? पर्दा क्या है? बुरी बातों का पर्दा होना चाहिए। हमें बुरे कर्म नहीं करने चाहिए, हमें अच्छे मार्ग पर चलना चाहिए, अपने देश के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति, अपने समाज के प्रति समर्पित भावना से काम करना चाहिए। ऐसे काम करो कि तुम्हें सूरज सलाम करे, चंदा सलाम करे और सारा जहां सलाम करे। ये हिजाब पहनने से क्या होता है भाई? और दूसरी चीज़, मैं एक बात स्पष्ट से कह देना चाहती हूँ कि कॉलेज में और स्कूलों में जब ड्रेस कंपलसरी है तो ड्रेस क्यों नहीं पहनेंगी भाई? इनके लिए अलग से संविधान बनाया जाएगा क्या? इनके लिए अलग से कानून बनाया जाएगा क्या? हिजाब क्यों पहनेंगी भाई? हिजाब का मतलब क्या होता है, ये मेरी समझ में नहीं आता है। पहले तो मैं एक बात बिल्कुल ये समझ लें, ये हिजाब बिल्कुल वर्जित है, महिलाओं के भविष्य के साथ में खिलवाड़ है। उनको जो सिखा दिया है अल्लाह बुरा मानेंगे, अल्लाह बुरा मानता है या ईश्वर बुरा मानता है बुरी बातों को। हमें बुरे कर्म से बचना चाहिए, अच्छे कर्म करना चाहिए, अच्छे रास्ते पर चलना चाहिए और स्कूल के जो नियम हैं उनका पालन करना चाहिए। कॉलेज हो, महाविद्यालय हो, ऐसे लोगों का बिल्कुल बहिष्कार होना चाहिए जो हिजाब पहनकर जाए और ड्रेस पहन करके स्कूल की ना जाए महाविद्यालय में या विद्यालय में, तो ऐसे लोगों को बिल्कुल नो परमिशन, ऐसे लोगों का प्रवेश वर्जित है कॉलेज में।
तो रुबीना खानम के बारे में क्या कहेंगे जो हाथ काटने की बात
नहीं, ये हाथ क्या काट देंगे, ये जुमा खोल दी, ये हाथ काट देंगी, कानून अपने हाथ में लेकर के काम करेंगी क्या ये? इनमें दिमाग नहीं है बिल्कुल भी, बुद्धिहीनता की बातें करती हैं। बच्चों को, बच्चियों के लिए जो मदरसों में जो संस्कार दिए जाते हैं वो हम अच्छी तरीके से जानते हैं कि खुदा खुदा क्या इनके कान में कह करके गया था?
है क्या हिजाब पहनना बहुत ज़रूरी है? जो इनके दिमाग में आएगा वो करेंगी, हाथ काट देंगी। अरे हाथ काटना तो दूर की बात है, अभी तो पहली चीज़ ये है कि मसला ये चल रहा है कि स्कूल में ड्रेस पहन करके आए, ना कि हिजाब पहन करके आए। इसलिए अपनी सोच को बदलें, और सोच को बदलेंगे तो सितारे बदल जाएंगे, नज़र को बदलें तो नज़ारे बदल जाएंगे। अभी तो ये हिजाब की मांग कर रही है, कल को कहेंगी हमें नया पाकिस्तान हिंदुस्तान में से चाहिए। तो इनकी सोच को कौन बदलेगा? इनकी सोच ही सही नहीं है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में अल्लाह हू अकबर के नारे लग रहे हैं। ऐसे छात्र छात्राओं के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। कल मैं जाकर के डीएम, एसएसपी साहब, डीएम साहब सभी से जाकर के मैं मिलूंगी और ज्ञापन दूंगी। वो शिक्षा का मंदिर है, ना कि वो उनकी घर की वो नुमाइश है। वहाँ जाकर के वो नुमाइश कर रहे हैं और अल्लाह हू अकबर के नारे लगा रहे हैं। ये दिमाग को अपना सीधा कर लें, ये अच्छी बात नहीं है कुल मिला करके।